नमस्कार चात्रों मैंने आपको एक दो और तीसरे पार्ट का पैरग्राफ का अनुवाद समझा दिया था अब मैं आखरी यहां से समझा रही हूँ क्योंकि यहां तक मैंने समझाय था बगवान चंद्र के द्वारा आपके पास मुझे बेजा गया है अहम तद आग्यम मैं उनकी आज्या से ब्रभीमी मने बदा मी बता रहा हूँ सुनो तद एते यह साब चंद्र सरो रक्षका हाँ चंद्र तलाब के रक्षक खरगोश तवया निस्यारिता तुमारे द्वारा निकाले जा रहे हैं तद अनुचितम कृतम यह अनुचित किया ग अर्थत मेरे द्वारा इनकी रक्षा की जा रही है अतयों में शशांक का इति प्रसिद्धम इसलिए मैं शशांक नाम से प्रसिद्ध हूँ में मेरी आज्या से तालाप से दूर जाओ अन्यता बिनाश होगा ऐसा कहते हुए दूते यूथ पती भयात अहा ऐसा बोलते हुए दूत ने यूथ पती दूत के ऐसा बोलने पर यूथ पती डर से बोला है भगवन एदम अज्यानता कृतम ये अज्यानता से किया गया है अब अगला लास्ट पेरग्राफ हमारा दूत वाज से लेकर स्याथ तक है इसका नुवात समझारियों में दूत बोला यदी ऐसा है तो सरसी कोपात कमप मानम तो तलाब में गुस्से से कापते हुए भगवान चंद्र को प्रणाम करके यहां से दूर चले जाओ इसके बाद रात में दल के साथ हातियों के दल का नायक पानी में हिलते हुए चंद्रमा के प्रतिविम्ब को देखकर प्रणाम किया उक्तम चा और कहा हे देओ प्रसन हो जाइए प्रसीद माने प्रसन हो जाइए अज्यानता से यह अपरात किया गया है शमा कीजिए ऐसा कहकर वे अन्यत्र चले गए खुर्शी होकर खरगोश नाचने लगे और ब्रद्दम शशकम सिलिमुखम और बूरे खरगोश सिलिमुख को बात करते हुए बोले व्यपते से अपी सिद्धी स्याथ यानि संकट में भी सफलता होती है यदि बुद्धी से काम लिया जाए बच्चों यह आपका अनुवाद हुआ अब मैं इनी परग्राफ से संबंदेद आपको संदी विच्छेद दे रही हूं करने के लिए यह इसी पार्ट से संबंदित विशेश और पर्याय वाची शब्द भी लिख कर यह दे रही हूं आपको कॉपी में यह सब लिखना है और इसके बाद आपको तत्र तीरा वस्तिता अगच्छत यहां तक यह अनुवाद है और थर्ड परग्राफ गच्छन से लेकर क्रतम तक का यह हिंदी अनुवाद दिया गया है इसे भी आपको कॉपी में करना है लास्ट परग्राफ का यह अनुवाद है यह सारा काम आपको कॉपी में करना है धन्यवाद